PG welcomes you in PG Point. So in this video I am going to present the solution of your Hindi paper. Means कि जो आपका पेपर फर्स्ट हुआ था, ठीक है, B.Ed entrance का, उसमें जो आपके हिंदी के 50 क्वेश्चंस आए थे वो मैं आज आपको इस पेपर में सॉल्व कराऊंगी इस video में। और उसके बाद में आपको कमेंट सेक्शन में तीन चीज़ें मेंशन करनी है। क्या-क्या मेंशन करना है कि आपने अटेम्प्ट कितने किए थे, ठीक है। इसी बेसिस पे मैं नेक्स्ट video बना दूंगी ना कि आपकी जो रैंक में, मतलब जो आपकी कट ऑफ जाएगी वो कितने मार्क्स की जाएगी, क्या कितने कट ऑफ पे आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है। That's why I would like to ask such type of questions. Okay, कितने क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए, कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट हुए, ठीक है, और कितने क्वेश्चन आपके रॉन्ग हुए, ये आप कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें, ठीक है। और अगर video आपको अच्छा लग रहा है तो मैं आपको साइंस का, रीजनिंग का, मीन सब्जेक्टिव और रीजनिंग का भी video नेक्स्ट video में बना दूंगी। Okay, so first of all देखिए, आपको ऐसे मैं ऑप्शन सहित video लाई हूँ जिसमें आपको दिक्कत ना हो। जैसे निम्न में से कौन सा शुद्ध है, यानी कि वर्तनी से जुड़ा एक क्वेश्चन था, तो उसमें जिन बच्चों ने ये वाला ऑप्शन टिक किया जिसमें दो आधा जा बने, वो आपका सही हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर टू कि इनमें से कौन सा बहुवचन शब्द नहीं है, तो अनेकों कोई शब्द होता ही नहीं है, that's why ये यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। काल सूचक शब्द नहीं है, मतलब जो समय से संबंधित नहीं है, तो आपका क्या हो जाएगा, अस्पताल। हिंदी में कितने लिंग होते हैं, हिंदी में मेंशन कर दिया था, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन क्या सही हो जाएगा, दो। उसके बाद में देखिए पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष, ये सभी, ठीक है। तो यहाँ पे ये ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। मेरी माँ अस्वस्थ थी इसलिए मैं इन्हें चिकित्सालय ले गया और आ गया, यहाँ पे इसलिए आ गया, इसलिए यहाँ पे आपका ऑप्शन संयुक्त ठीक हो जाएगा ना, संयुक्त। उसके बाद देखिए कोई शब्द जब वाक्य में प्रयुक्त होता है तो वो क्या कहलाता है, तो पद कहलाता है, है ना। कौन सी भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है, भोजपुरी नहीं है, भोजपुरी एक बोली है, ठीक है। प्रयत्न के आधार पर ला की ध्वनि है, बहुत से बच्चे अलग अलग आंसर लगा के यहाँ पे आपका पार्श्विक सही हो जाएगा, है ना। कौन सा शब्द अलंकार नहीं है, तो उपमा जो है ये आपका अर्थालंकार का भेद है, ना कि शब्दालंकार का। पश्चिमी हिंदी की बोलियों का कौन सा सही युग्म है, तो आपका खड़ी बोली बुंदेली, ये आपका पश्चिमी हिंदी से जुड़ा है। तत्सम शब्द कौन सा नहीं है, सोना नहीं है, क्योंकि सोना का तत्सम शब्द आपका क्या हो जाएगा, स्वर्ण हो जाएगा। इसमें ऑप्शन आपका तामसिक ऐसे करके थे। तपोपवन में आपका संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, तपा धन वन। लेकिन बहुत से बच्चों ने बताया कि इसमें ये ऑप्शन ही नहीं था, तो तप धन उपवन करके भी यदि आपका कोई ऑप्शन रहा होगा तो वो भी सही हो जाएगा गुण संधि के अनुसार, है ना। उसके बाद में देखिए किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है, तो बलि शब्द में उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ, तो भक्ति शब्द में उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है, तो आपका न्याय में प्रत्यय शब्द का उपयोग नहीं हुआ है। हम्म, उसके बाद में देखिए कौन सा कर्मधारय समास का उदाहरण है, तो कर्मधारय में आपका क्या हो जाएगा? चरण कमल। ग्रामगत में आपका तत्पुरुष हो जाएगा। बहुत से बच्चों ने यहाँ पे अव्यय लगाया, लेकिन यहाँ पे आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ग्राम गत का तत्पुरुष। फिर देखिए मनमत का समास विग्रह, मन को मथने वाला एकदम सही होगा। उपसर्ग और प्रत्यय दोनों जिसमें हो तो दोनों में चपलता ही अर्थ के अनुसार है। बहुत से बच्चे इसमें गैर सरकार लगा के हैं, बट चपलता इज द राइट आंसर. जिसका आदि ना हो अनादि। शायद राम बाजार जाएगा। देखिए ऐसा आपको बहुत से कम वीडियोस में या शायद किसी चैनल पे न मिले कि चार ऑप्शन आपको साथ साथ बताए जा रहे हैं, है ना। बहुत से लोगों ने सिर्फ आंसर बताया है क्वेश्चन का, मेरे इस वीडियो में आपको चार ऑप्शन के साथ में ही आंसर मिल रहा है। ओके, तो शायद शब्द आ गया तो ये क्या है यहाँ पे संदेह है, तो यहाँ पे संदेहवाचक हो जाएगा। हिंदी भाषा, सिंधी भाषा का विकास किस अपभ्रंश बोली का माना जाता है? तो ब्राचड़। कोमल गात पंक्ति में गात शब्द क्या है? गात आपका जातिवाचक संज्ञा है। रचना के आधार पर वाक्य के भेद होते हैं तीन और अर्थ के आधार पर होते हैं आठ। अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद बताइए। या वही आदमी है जो कल मुझे बाजार में मिला था, तो ये वही आदमी, जैसे हम लोग बोलते हैं अरे ये वही स्कूल है जहाँ से हमने टेंथ किया था, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? संकेत, संकेतवाचक। फिर देखिए इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डिफरेंस है कि कंफ्यूजन है कि अगर वाक्य में कुल पूछा गया होता कि संज्ञा के कुल कितने भेद हैं तब आप पास लगाते, अगर आपसे वहाँ पे पूछा गया था संज्ञा के मूलतः कितने भेद हैं तब आपका ऑप्शन तीन सही होगा, है ना। तो देख लीजिएगा जो क्वेश्चन में जैसे पूछा गया हो। उसके बाद में क्रिया विशेषण के कितने प्रकार होते हैं? तो चार। व्योम फट जय का आशय क्या होगा? भयंकर मुसीबत का आना। व्यवहारिक रूप में हिंदी भाषा में कितनी बोलियां होती हैं? बाईस जो है वो आपकी भाषाएं होती हैं, है ना। तो यहाँ पे ऑप्शन करेक्ट क्या हो जाएगा? अट्ठारह। क्यों? क्योंकि अट्ठारह बोलियां पूछा गया है यहाँ पे साफ साफ। उसके बाद मानक हिंदी वर्णमाला में कुल कितने स्वर और व्यंजन होते हैं? तो बावन होते हैं। उसके बाद में देखिए कौन सा विदेशी शब्द नहीं है, तो ये जो डिबिया है ये आपका देशज शब्द है, ना कि विदेशी। भी तो जैसा ये आपके क्या है? निपात होते हैं। दीर्घ स्वर इनमें से कौन सा नहीं है? तो री, री क्या है? तो री आपका क्या है बताएंगे क्या है री? तो री आपका दीर्घ स्वर नहीं है। ये आपका जो चिन्ह है ये अर्धविराम का चिन्ह है। उसके अंदर स्वतंत्रता की भावना दिखावे से सिद्ध होती, ये एक गुण है, एक बाह्य गुण है। उसके बाद में किसी मिश्र या संयुक्त वाक्य को सरल वाक्य में बदलते हैं तो उस उपवाक्य की क्रिया बदल ली जाती है। देखिए इसका ऑप्शन यहाँ पे टिक नहीं है, इसका ऑप्शन आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपने क्या टिक किया और सही क्या है ये भी बता दीजिएगा, ठीक है। नरेश पत्र लिखता है सकर्मक क्रिया शब्द जब वाक्य में प्रयुक्त होने की योग्यता प्राप्त करता है तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? तो पद कहते हैं। ये रिपीटिव क्वेश्चन है आपका। ऑल राइट, बढ़ते हैं आगे। हरे हरे या पात, हरे हरे क्या है इसमें? तो हरे हरे जो है वो आपका विशेषण है। कलियां शब्द किस शब्द का बहुवचन है? तो कली का होता है कलियां। माली द्वारा पौधे लगाए जा रहे हैं, ये क्या है? सकर्मक क्रिया है। रागिनी का मुख चंद्रमा के समान है, तो जो चंद्रमा है आपका यहाँ पे चंद्रमा पूछा गया, तो चंद्रमा क्या होगा? उपमान होगा। जब जिसकी तुलना करते हैं, यानी कि जो तुक्ष होता है उसे उपमेय कहते हैं, लेकिन जिससे तुलना करते हैं उसे उपमान कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं मेरा काम स्वयं कर लूँगा, तो ये क्या है आपका सार्वनामिक विशेषण है। उच्चारण स्थान के अनुसार सुमेलित नहीं था तो वाह, वह आपका मूर्धन्य नहीं होता है। चंडीगढ़ व्यवस्थित शहर में वाक्य में रेखांकित शब्द क्या है आपका उद्देश्य हो जाएगा। रमेश बारहवीं कक्षा में पढ़ता है, वाक्य में क्या होगा तो बताइए, रमेश बारहवीं कक्षा में पढ़ता है, यहाँ पे स्त्रीलिंग, एक वचन, जातिवाचक संज्ञा या फिर ये सभी, ठीक है। ये आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा। जो संतोषी होते हैं वह कभी धन की संबंधित चिंता से पीड़ित नहीं होते। इसमें रेखांकित शब्द क्या होगा, ये इसका भी आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताया आपने क्या लगाया। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी। अब आपको तीन चीज़ें मेंशन करनी है कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं, ठीक है, और कितने क्वेश्चन आप जो है पेपर में छोड़ करके आए थे, video देखने के बाद में आपके कितने क्वेश्चन गलत हुए हैं, ये आप सब तीनों चीज़ें मेंशन कर दीजिएगा। इसी के बेस पे मैं कट ऑफ कितना जाएगा ये सारी चीज़ें निकाल पाऊंगी, ठीक है। सो ये थी एक छोटी सी जानकारी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करना तथा video को शेयर करना ना भूलें। आशा ही नहीं अपितु विश्वास है कि आप चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। Thank you and meet up with you in next video. अपना ख्याल रखिए, अपनों का भी ख्याल रखिए। ओके।